मोहब्बत की निशानी ताजमहल में मुगल शहंशाह शाहजहां का तीन सौ सड़सठवां उर्स चल रहा है। उर्स में इस बार भी हर साल की तरह हिंदुस्तानी सतरंगी चादर चढ़ाई जाएगी, जो हिंदू मुस्लिम एकता और सांप्रदायिक सद्भाव की मिसाल है। 40 साल पहले 100 मीटर की लंबाई से शुरू की गई मन्नत और आस्था की हिंदुस्तानी सतरंगी चादर अब 1381 मीटर लंबी हो गई है। आज हम बात करेंगे हिंदुस्तानी सतरंगी चादर की खासियत की और आस्था की, जो अमन चैन और शांति की दूत है। हर साल की तरह इस बार भी चादरपोशी के बाद मोहब्बत की निशानी से दुनिया में अमन चैन की दुआ मांगी जाएगी।
देखिए, मेरी जब 22 साल की उम्र थी तब से मैं इसको करता चला आ रहा हूँ, लेकिन मैंने इसका रूप बदल दिया। पहले मेरे, मेरी फैमिली के लोग ही काम किया करते थे और चादर चढ़ाया करते थे, लेकिन अब मैंने इसको एक 25 साल 30 साल पहले से इसको मैंने हिंदुस्तानी सतरंगी चादर कर दी है। ना मेरे ख़ानदान की, ना आपके ख़ानदान की, ना किसी के ख़ानदान की, ये हिंदुस्तान की सतरंगी चादर है जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब मिलजुल के, जैसे पूरा परिवार मेरा खड़ा हुआ है, सब इसमें हिंदू भी है, मुसलमान भी है, सब है, परिवार मिल के इसको चलाते हैं और इसको बनाते हैं। हर सुल्ला के संग उर्स मनाते हैं। उर्स के उर्स के एंड में जब चादर चढ़ाते हैं, चादर चढ़ाने के बाद हम लोग दुआएं मांगते हैं, हर सुल्ला के संग मनाते हैं, दुआएं मांगते हैं। हमारे हिंदुस्तान के अंदर चैन अमन रहे और विश्व में चैन अमन रहे। जिससे कि आप देख रहे हैं युद्ध चल रहा है, इसमें भी हमने दुआ मांगनी है और अभी भी दुआ मांग रहे हैं, वहाँ पे भी शांति बनी रहे, वहाँ पे भी सुख चैन अमन होए और ऊपर वाले से दुआ करते हैं। ये कोरोना हमारे ये दुनिया में वबा फैला है, जो कुछ ख़त्म हो चुका, कहीं है कहीं नहीं है, ये भी ख़त्म होए।
सब लोग मिलके इसमें मिलाते हैं, फिर लोग कपड़ा लाते हैं, फिर हम लोग सिलाई के लिए भी लगाते हैं, इसको वॉश वॉश भी करते हैं, पिछले साल की भी होती है और इसमें सब लोग का सहयोग रहता है। देख रेख गोटे लगाने का जो लोग गोटे भी लगाते हैं और हम लोग सिलाई विलाई करते हैं और सब लोग मिल के करते हैं, प्रेस भी करते हैं, इस्त्री भी करते हैं मतलब इसमें।
अच्छा, गोटे वोटे लगाने का सभी मिलकर काम। हिंदुस्तानी सतरंगी चादर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी की आस्था का कपड़ा लगता है। जो लोग मन्नत मांगते हैं वो अपना कपड़ा यहाँ पर दे के जाते हैं, फिर उस कपड़े को इस चादर में जोड़ा जाता है। यह काम भी सभी धर्म के लोग मिल करके करते हैं।
मैं कई सालों से इस चादर के साथ जुड़ा हुआ हूँ। ये हिंदू मुस्लिम सभी एकताओं की भावना का है। ये मतलब ये किसी धर्म का मतलब इसमें कोई नहीं है कि हिंदू है या मुस्लिम है, इसमें सब लोग एक साथ चादर चढ़ाने संग में जाते हैं। और तेरह सौ इक्यासी मीटर की हमारी चादर है ये, और सब लोग हमेशा संग में ही जाते हैं। वहाँ से चादर चढ़ाने के बाद इधर लंगर का आयोजन भी किया जाता है।
उसके बाद ये 1381 मीटर की लंबी हो चुकी है और ये जुड़ती चली जाएगी जब तक ये 2000 मीटर की हो जाएगी तब इसको बाद फिर जैसे 100 मीटर से शुरू करी थी, फिर 100 मीटर से इसको शुरू करेंगे।
हिन्दुस्तानी सतरंगी चादर की लंबाई हर साल बढ़ रही है। बीते पाँच साल में इस चादर की लंबाई 511 मीटर बढ़ी है। Shah Jahan के 366वें उर्स में इस चादर की लंबाई 1331 मीटर थी, जो इस बार 1381 मीटर हो गई है। Bureau report Shyamveer Singh, ETV Bharat, Agra.